अच्छा, भरे चुनाव कोई बड़ा नेता ये कहे अचानक से मंच पर आकर कि मेरा मजहब मुझे इजाज़त नहीं दे रहा, वरना मेरा मन तो कर रहा है कि मैं खुदकुशी कर लूं, तो एक चौंकाने वाली बात हो जाएगी, एक विचित्र बात हो जाएगी ना। लेकिन ये इससे भी विचित्र बात है कि azam khan जब रामपुर में मंच से ये बात कहते हैं, अपने खुदकुशी की इच्छा जताते हैं, तो भी सेंसेशन बहुत ज़्यादा क्रिएट नहीं होता। खुदकुशी की इच्छा जताना जितना सेंसेशनल है, उस अनुपात में जनता के बीच में वैसी कोई प्रतिक्रिया दिखती नहीं। और कोई जनता के बीच से कोई नौजवान हंसता दिखता है तो आजम साहब नाराज होकर उससे उसको डांटते भी हैं कि हमने तुम्हारे लिए इतनी कुर्बानियां दी हैं, तुम हंस रहे हो। ऐसा क्यों हो रहा है और मसला खुदकुशी तक क्यों चला गया? मैं पीड़ित हूं, मैं दुखी हूं, मैं सताया हुआ हूं, मैं मजलूम हूं। क्या azam khan अपनी एक ऐसी छवि गढ़ना चाहते हैं चुनाव के दौरान? हां, गढ़ना चाहते हैं, लेकिन ये आधा सच है, आधा अभी बाकी है आगे। azam khan एक साथ दो नावों की सवारी कर रहे हैं। एक और वो बताते हैं कि मैं लुटा हूं, पिटा हूं, मजलूम हूं, कमजोर हूं, मेरे वोट का राइट ले लिया, मुझे जेल में ठूंस दिया, मुझे बर्बाद कर दिया, मुझे पाकिस्तान भेज देंगे ये लोग मुझे। और यहाँ तक वो कहते हैं खुदकुशी करने का मन है और कहते हैं कि लेकिन ये लोग हम मुझे खुदकुशी भी नहीं करने देंगे, भाजपा वाले ये मुझे एड़ियाँ रगड़ रगड़ के मरते हुए देखना चाहते हैं। यहाँ तक वो एक पिक्चर बनाते हैं, एक छवि निर्माण करते हैं। लेकिन उसी मंच से फिर वो दूसरी बात भी कहते हैं। अब यही दो नावों की सवारी है। वो कहते हैं कि चार बार हमारी हुकूमत रही और मैं चाहता तो ऐसा भी हो जाता कि अम्मा के पेट से बच्चा आने से पहले ये कहता कि azam khan साहब से पूछ लो, आऊं दुनिया में कि ना आऊं। अब बताइए, रंगबाजी की भी इंतहा है, उधर मजलूमियत की भी इंतहा दिखा रहे थे आजम साहब। कह रहे थे मेरा मन कर रहा है मैं खुदकुशी कर लूं, लेकिन मजहब आड़े आ रहा है, मजहब इस्लाम उसकी इजाजत नहीं देता।
अब ये तो मसला थोड़ा फतवा वाला हो गया भाई, मेरे ख्याल से देवबंद में पूछना पड़ेगा कि इस पर इस्लाम क्या कहता है आजम साहब को। लेकिन ना लगे हाथ वो ये भी कह रहे, ये डायलॉग मालूम कहां से आया होगा, ऐसा मैं अनुमान लगा रहा हूं। ये डायलॉग आया होगा शोले से, रमेश सिप्पी की फिल्म से, जिसमें वो कहता है कि चार चार मील तक कोई बच्चा रोता है तो मां कहती है सो जा बेटा नहीं तो गब्बर आ जाएगा। ये डायलॉग देखिए कि आजम साहब, इसीलिए मैं कहता हूं बड़े क्रिएटिव आदमी है। वो दुख में भी क्रिएटिव और सुख में भी क्रिएटिव, चुनाव में भी क्रिएटिव और बिना चुनाव के भी क्रिएटिव। आप सोचिए कहां से डायलॉग ढूंढ के लाए कि मां के गर्भ से, पेट से बच्चा नहीं निकलता बिना हमारी परमिशन के, लोकल लो बात। ऐसी स्थिति तो मेरे ख्याल से किसी बाहुबली महाबली की नहीं रही होगी दुनिया के किसी कोने में, किसी काल में, कि पेट के बच्चे परमिशन लेके निकलें क्या। लेकिन आजम साहब हैं, उड़ा दी पतंग तो उड़ा दी। वो जिस जनता से वोट मांग रहे हैं और कह रहे हैं कि हमारी इज्जत बचाओ, हमें धोखा मत देना, उसी जनता पर ये तुहमत भी लगा रहे हैं कि जो सामने लोग बैठे हैं, भीड़ बैठी है, मैं जानता हूं इनमें से तमाम लोगों के टेलीफोन मोबाइल ऐसे होंगे जो ऑन होंगे लखनऊ, मुरादाबाद और रामपुर में कुछ खास लोगों को सुनाने के लिए। आप बताइए, जिससे आपको वोट चाहिए, जिससे आपको ताकत चाहिए, भरोसा आपको उस पर भी नहीं। आप करेंगे यहाँ भी ऐसे कुछ होंगे लोग जो आज मतलब कहने का ताल्लुक ये है कि azam khan ये कहना ही चाह रहे कि ऐसे लोग यहाँ होंगे जो मेरा भाषण मेरे विरोधियों को सुना रहे होंगे अपने मोबाइल से। तो जिसे आप धोखेबाज मानते हैं उससे वोट क्यों मांग रहे? और अगर मांग रहे तो क्या आप इतने नासमझ हैं कि जिसको आप मंच से धोखेबाज बता रहे हो वो आपको वोट देगा? ये भी बड़ा विचित्र बात है ना। जनता के पास तो पांच साल में केवल एक ही बार ये स्थिति आती है, और कब? उसके बाद तो आप ही लोग राज करते हो, नेता लोग। तो कम से कम जिसको आप धोखेबाज का तमगा पहना रहे हो वो वोट कैसे देगा? कुल मिला के azam khan अपने इस उम्र के चौथे चरण में खुद अपने बनाए हुए विरोधाभासों के बीच में तैर रहे हैं चुनाव।
एक क्षण के लिए वो अपने को निरीह घोषित करते हैं, दूसरे क्षण वो महाबली की तरह एक्ट और रिएक्ट करने की कोशिश करते हैं। ये कौन सी पॉलिटिक्स है? एक साथ दो छवियां लेकर कोई कैसे चल सकता है और दो छवियां बन भी कैसे सकती हैं? बड़ा विचित्र स्थिति है। azam khan को समझना और उनकी सियासत को समझना इतना आसान भी नहीं भाई। एक घटना कल रात घटी कि azam khan साहब ने कहा कि मेरी इच्छा हो रही है, मेरा मन कर रहा है कि मैं खुदकुशी कर लूं। इतनी ठंड में ऐसे विचार ठीक नहीं। और दूसरी घटना आज घटी ताखा में, जसवंत नगर विधानसभा क्षेत्र मैनपुरी में एक इलाका है ताखा, वहां जहां शिवपाल जी ने akhilesh yadav जी का नया नामकरण कर दिया। जनेश्वर मिश्रा कहे गए छोटे लोहिया, तो शिवपाल चाचा ने कहा कि अब से akhilesh yadav को बोला जाएगा छोटे नेताजी। अब इस शुभ अवसर पर azam khan साहब के मन में ये विचार आए, बताइए सपा कितने बुजुर्ग नेता हैं कि मैं खुदकुशी कर लूं, वो तो भला हो मजहब का, जो मजहब वो करे, मजहब ने मेरे हाथ बांध दिए, वरना अब तक ये क्या स्थिति बनती, हम लोग किस स्थिति में चर्चा कर रहे होते सोचिए, अगर मजहब ने हाथ नहीं बांधे होते। अरशद आबिद साहब, ऐसी स्थिति क्यों बन गई कि azam khan को ये कहना पड़ा कि मेरा मन कर रहा है कि मैं खुदकुशी कर लूं? ऐसी स्थिति क्या है जिसमें azam khan को लगता है कि अब मुझे खुदकुशी कर ही लेनी चाहिए? ये तो भला हो, वो कह रहे मजहब ने रोक रखा है, नहीं वरना बताइए ऐसे मौसम में कोई ऐसी बातें करता है?
अमिताभ जी।
आजम साहब ने इसके बाद जो दूसरी बात कही वो ये कही, एक तो खुदकुशी कही, दूसरी बात ये कही कि हमारी चार बार हुकूमतें रहीं, अगर हमने ऐसा रुख अपना लिया होता तो अम्मा के पेट से बच्चा आने से पहले ये कहता कि आप मोहम्मद azam khan से पूछो, उनकी इजाजत हो तो बाहर आऊं। आजाद साहब, मुझे लगता है दुनिया की इतिहास में ऐसा डायलॉग किसी ने नहीं मारा होगा आज तक। क्या आजम साहब आ, सिनेमा ज़्यादा देखते हैं, आपको ऐसा लगता है, या उसकी वो स्टोरी की किताब आती थी पहले, पता नहीं आती क्या, तो नए इंटरनेट पे होंगी। हम लोगों के टाइम उसकी कहानी किताब आती थी सिनेमा की, शोले की, पाकीजा की, मदर इंडिया की, है, उसमें सारे डायलॉग होते थे, तो अपना छुपा के बस्ता में रख लिया, पढ़ते रहे।
मायापुरी, हाँ। हम्म।
तो क्या मतलब ऐसा ही है, ऐसे डायलॉग कहाँ से लाते हैं? नहीं
जी। आ, सर, आ,
बोले तुम्हारे मुस्कुराहटों की कसम, हर बच्चा मां के पेट से आने से पहले पूछता कि azam khan से पूछो कि मैं आऊं कि ना आऊं। अरे सुभान अल्लाह, वाह क्या डायलॉग मारा है। तो मुझे दो तीन पुराने डायलॉग भी याद आ गए आजम साहब के, हमारा उनसे बड़ा पुराना रिश्ता है भाई azam khan का।
एक बार हरीश जी के वैचारिक परिवार की एक साध्वी ने बोला कि भाई हिंदुओं को इतने बच्चे करना चाहिए, ऐसा कुछ बयान दिया जो वो लोग दे देते हैं।
हम्म।
आजम साहब से किसी ने पूछा कि फलाने ने ऐसा बयान दिया, तो azam khan साहब ने उसके उत्तर में जो कहा था वो भी आजम ही खान कह सकते, मैं यहाँ बताऊं बोल नहीं सकता। बड़े बड़े बयान में दे चुके। एक बार त्रिपाठी जी के राहुल गांधी के लिए भी उन्होंने एक बड़ा विचित्र बयान दिया था,
संसद में?
उस उसको सुनने वाले पागल हो गए, क्या तीन दिन तक रोटी नहीं खा पाए। हरीश जी, azam khan कह रहे हैं कि अगर हम अपनी हुकूमत में भाजपा जैसे होते तो हालात ये हो जाते कि बच्चा भी हमसे पूछ के आता बाहर।
जी।
अब अब आप लोग अभी भी समझ नहीं रहे, चेत नहीं रहे, मान लो कल azam khan की सरकार आ गई तो ये तो स्थिति दुनिया में कैसी विचित्र हो जाएगी, सारे बच्चों को पूछ के आना पड़ेगा। azam khan को ये भरोसा ही नहीं होगा कि हम सत्ता में नहीं रहेंगे कभी। नहीं, ये हरीश जी की बात ठीक नहीं। उनको ये तो भरोसा क्या, वो तो कई बार देख भी चुके थे कि दूसरी सत्ता आई, बहन जी रही तीन बार चार बार, कल्याण सिंह रहे, राजनाथ सिंह रहे, राम प्रकाश गुप्ता रहे। उनको ये अंदाज नहीं था कि कोई हुकूमत ऐसी आ सकती है जो हमको ही जेल भेज दे, यूनिवर्सिटी में घोड़े दौड़ा दे, खुदाई हो जाए, जमीन की नपाई हो जाए, बाउंड्री तोड़ के जमीन सरकार में वापस चली जाए। ये तो वैसा ही है, रामपुर के लोग जानते हैं, भुनी हुई मछली वापस तालाब में चली जाए वैसा। हरीश जी, ये उनको उम्मीद नहीं थी, बस इतना ही अंतर है। वो मानते थे सरकार हो सकता मेरी ना आई, लेकिन जिसकी आएगी हमारा रुआब बना रहेगा। अब आप यूनिवर्सिटी में घोड़ा चढ़वा दिए तो फिर बवाल नहीं होगा, तभी वो कह रहे मेरा मन अब खुदकुशी का कर रहा है। लेकिन खैर, मैं इस बहस के अंत में ये कहूंगा कि सब लोग मिलके ये azam khan साहब से अपील जरूर करें कि खुदकुशी का विचार छोड़ दें, ये अच्छा विचार नहीं है। भारत की राजनीति दरअसल, त्रिपाठी बड़ी गंभीर बात कह रहा हूं, भारत की राजनीति दरअसल इस अघोषित अलिखित नियम के तहत चलती रही कि राजनेता राजनेता पर आक्रमण नहीं करेंगे। कोई कोल्ड बनवा ले, स्कूल बनवा ले, यूनिवर्सिटी बनवा ले, सरकारी जमीन कब्जा कर ले, ताजमहल अपने नाम लिखा ले, लाल किले में दुकान खोल दे, तब भी दूसरी सरकार आएगी तो ज्यादा लफड़ा नहीं करेगी, थोड़ा मंच पे बोलेगी, फूफा करेगी, लेकिन नुकसान हो ऐसा नहीं। और दरोगा तो कभी नहीं भेजेगी किसी के यहां कोई।
मैंने कल भी इसी बहस में कहा था, त्रिपाठी जी, गाजियाबाद से सहारनपुर तरफ जाने वाले ट्रक जो निकलते हैं ना, उनको अगर आप देखो तो उसमें कईयों के पीछे लिखा होता यू तो ऐसे ही चलेगी, यू तो ऐसे ही चलेगी, मतलब ये ट्रक ऐसे ही चलेगा। आप लोगों की मतलब भारत के राजनेताओं की समस्या ये, वो अभी तक शॉक्ड है, दे आर शॉक्ड कि क्या ऐसा भी हो सकता है, सोनिया जी को नोटिस हो सकता है, azam khan की गिरफ्तारी हो सकती है, दो सिपाही आते हैं azam khan को जीप में बैठा के ले जा सकते हैं, हाँ मुख्यमंत्री गिरफ्तार हो सकते हैं, मंत्री गिरफ्तार हो सकते हैं। हाँ है, बदल गया माहौल, क्या दिक्कत है, है बदल गया भैया। अब वो धारणा छोड़ दीजिए, नहीं तो सबकी स्थिति धीरे धीरे वही हो जाएगी कि मन कर रहा खुदकुशी कर लूं,
नहीं नहीं अमिताभ जी, ये ये गलत नहीं नहीं नहीं।
फिर गलत काम मत करिए ना। ये ये जो एक अघोषित वो था कि भाई अमरिंदर सिंह और प्रकाश बादल, प्रकाश सिंह बादल मंच पर टकराएँगे, लेकिन कोई किसी को जेल नहीं भेजेगा।
कुमार स्वामी हो, तो आप नायडू जी हो, अजीत पवार जी हो, संजय
भैया रुको रुको, लेकिन जेल नहीं भेजेगा। ये चीज बदल गई है अब। अब राजनीति ऐसी हो गई कि जेल भेज देंगे, ठीक ठीक, अभी आएँगे आपके पास आएँगे।
नहीं नहीं अमिताभ जी, उल्टा हुआ है, उल्टा हुआ है आपकी व्याख्या से।
नहीं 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 त्रिपाठी एक नहीं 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 उल्टा नहीं हुआ। आ, एक अघोषित वो था कि भाई शरद पवार है तो पवार साहब के खिलाफ जांच नहीं होगी, उतनी अंडरस्टैंडिंग रखेंगे सब लोग चुपचाप। अब वो अंडरस्टैंडिंग खत्म, विड्रॉ हो गई बात का, इतनी तो फर्क आया है। अपनी अपनी हिफाजत करो, गलत काम मत करो।
नहीं नहीं नहीं, वो अंडरस्टैंडिंग और
जमीन आप कब्जा करोगे उसके बाद अगर आपको जेल भेज दिया जाएगा तो आप नाराज हो जाओगे, कहोगे ये राजनीतिक मामला है। और एक चीज और भी ध्यान रखिए, एक मान लीजिए कोई चोरी में पकड़ा जाए या राजनेताओं के एफिडेविट देखिए, त्रिपाठी जी आप तो पढ़े लिखे आदमी हैं, राजनेताओं के बायोडेटा देखिए, बलात्कार, लूट, साक्षात्कार, फलाने ढिकाने नृशंस कांडों में संलिप्त रहे, उनसे पूछो वो भी बेशरम यही कहते हैं राजनीतिक प्रतिशोध है। अरे डकैती राजनीतिक प्रतिशोध होता है? अभी तक भारत में यह था कि ये सब आंख से ओझल कर दो, खाकी पहन, खादी पहनता आदमी बोले माफ करो इसको, इसकी इसकी पड़ताल मत करो, बोले साहब बलात्कार, बोले ना बलात्कार को साक्षात्कार समझ लो, छोड़ दो। अब पुलिस लठिया रही, ठीक है, मत करो ऊधम। 144 में किसी के घर में बुलडोजर नहीं चल सकता, 144 का आपने उल्लंघन किया तो सरकारी काम में बाधा डाली तो भी समस्या नहीं, वो आप राजनीति में है। लेकिन भाई साहब डकैती में नेम्ड हो, सरकारी जमीन के अपहरण में नेम्ड हो, एक वो है एटा में अरशद आबिद साहब की पार्टी के रामेश्वर और जोगिंदर, नावेद जानते होंगे, हैं, उन्होंने शमशान से लेके कब्रिस्तान सबकी जमीन अपने नाम कर ली। सरकारों में, सरकारें नहीं, वो डिप्टी चीफ मिनिस्टर कहे जाते थे उस इलाके के, क्या उनके भाई, दोनों भाइयों के और पुत्रों को मिला के सौ डेढ़ सौ करोड़ से ज्यादा की जमीन वापस हुई है। वो भी यही कह रहे हैं, रामेश्वर भी, कि राजनीतिक प्रतिशोध है। बोले क्यों? बोले हमको छूट मिलनी चाहिए थी, हम लोग नेता हैं। बोले हम लोग नेता हैं, हमको छूट मिलनी चाहिए थी कब्जा करने की। बोले पार्टी ठीक नहीं, सरकार ठीक नहीं, कब्जा नहीं करने देती। राम राम गोपाल जी गए थे चिट्ठी देने मुख्यमंत्री जी को, उन्हीं के लिए, सिफारिश के लिए। जिस दिन चिट्ठी दे के आए उसके अगले दिन और कब्जा हो और कुर्की हो गई। मसला है, इसको समझना होगा। अरशद भाई एक बात बताइए, azam khan साहब को आ, ये अकेलेपन का एहसास सता रहा है क्या कि वो खुदकुशी की ओर तक सोच रहे हैं? बताइए इस ठंड में मुझे लग रहा है आप लोग कंधे से कंधा मिला खड़े नहीं हो रामपुर में, वरना खड़े होते शिवपाल चाचे को भेज दिए होते, नहीं तो उनके मन में ऐसे विचार नहीं आते। गलत तो नहीं? अगर बगल में अखिलेश जी खड़े होते तो azam khan इतना कमजोर नहीं दिखाते ना अपने को। अगर samajwadiparty के चार बड़े चेहरे आजम साहब के अगल बगल में खड़े होते तो शायद वो ऐसी बात नहीं करते कि मैं किस लिए जिंदा हूं और क्यों जिंदा हूं। मैं पूछ रहा हूं शिवपाल यादव, रामगोपाल यादव, akhilesh yadav, इनमें से रामपुर में रामलाल श्यामलाल की बात नहीं कर रहा। मेरी जानकारी इससे अलहदा है, जिस ओर वो इशारा कर रहे हैं, आंजनेय के तरफ इशारा कर रहे हैं, मसला वो नहीं है। आंजनेय बहुत बाद में पिक्चर में आए, ठीक। भाजपा की जब सरकार बनी ना नावेद जिस दिन, उससे पहले से azam khan निगाह में थे और भाजपा का ये माइंडसेट था कि रामपुर में azam khan का साम्राज्य ध्वस्त करना है अगर सरकार आ गई, ठीक। ऐसा थोड़ी ना azam khan जैसे बड़े, उतने बड़े नेता को किसी आईएएस के कहने सुनने पर कोई निपटना इतना बाबा ना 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 ना, ये सब चलता रहता है, ये सामान्य घटनाएं हैं आईएएस का तो भाई, जन कितने लोग किन से कितनों से टकरा जाते हैं। अभी महेश शर्मा और न, न, उस नोएडा के उस समय के कमिश्नर आलोक सिंह टकरा गए थे ना, बात खत्म हो गई, जाओ आप अपने घर जाओ, आप अपने घर जाओ, ट्रांसफर हो जाएगा। नहीं, भाजपा का कुछ कारणों से सन, इस वो था माइंडसेट कि भाई अगर सरकार आएगी तो हमको azam khan की जांच पड़ताल करेंगे।
ये माइंडसेट वहीं से समझिए कि जहां जहां मठाधीशी है, अब ये बीजेपी आग से खेल रही है या आ, फूल से खेल रही है बीजेपी जाने, लेकिन उसने कहा कि हम आजमगढ़ में रमाकांत को भी लपेट लपेटेंगे, रामपुर में आजम को भी। ये एक है शैली है उसकी। भाई आप पर आरोप लगता है कि भारतीय जनता पार्टी अपने विरोधियों को राजनीतिक कारणों से निशाने पर लेती है और उनके साथ प्रतिशोध की कार्रवाई करती है। सोनिया सोनिया गांधी से लेके azam khan से लेके और रामेश्वर तक यही सब लोग कह रहे हैं।
आप देखिए ना
क्या ये अच्छा नहीं? मैं तो कहता हूं कोई पार्टी दूसरे पार्टी को कवर नहीं दे। भ्रष्टाचार जन्मा ही इसलिए कि तू मेरी नहीं कहे मैं तेरी नहीं कहूं और इसको सद्भाव का नाम दे दो। मैं तो कहता हूं हर पार्टी को यह सौगंध लेनी चाहिए गंगा जल हाथ में लेके कि भैया हमारे पहले वाले जो भी काला सफेद करके गए पूरी जांच कराएंगे, जेल भेजेंगे। दूसरी आए, जब आपकी आए आप उनको जेल भेजो, तो क्या होगा, पांच दस साल पंद्रह साल के भीतर सारे लोग जेल हो आओगे आप लोग, नहीं तो फिर सुधर जाओगे। ये गुपचुप गुपचुप क्यों रहे भाई मामला? नहीं, अब आप लिस्ट जोड़ में सब लिख लो, ठीक, जितनों बीजेपी में वॉशिंग मशीन में धुल गए और बच गए, ठीक, इनकी लिस्ट दिमाग में रखो, लॉकर में रखो। जिस दिन सरकार आए निर्ममता पूर्वक इनका सबका पोस्टमार्टम करो और कानून के हवाले करो। है साहस? मैं बहुत सी बातें तो कह नहीं सकता यार। जिस दिन सरकार बनी मनमोहन सिंह की, आज सुन लीजिए, आप लोग भी वहां पर लाके खड़ा कर देते हो बहस को। जिस दिन मनमोहन सिंह की सरकार बनी उसके अगले दिन, सुन लीजिएगा त्रिपाठी जी, ठीक, उत्तर प्रदेश में कांग्रेस के नेताओं को नहीं पता होगा क्योंकि उससे ऊपर का लेवल है। सोनिया गांधी से मिले कॉमरेड हरकिशन सिंह सुरजीत और ए बी वर्धन, ठीक, यही लोग उस वक्त कांग्रेस से बड़ी कांग्रेस थे, इन्हीं की कृपा से सरकार चल रही थी, ठीक, और उसमें भी सुरजीत तो बहुत ही बड़ी पोजीशन में थे। सुरजीत ने मुझे बताया, चिंटू पिंटू नहीं ना गूगल में, कि हमने सोनिया गांधी को रंजन भट्टाचार्य से जुड़ी फाइल दी है और हमने कहा इसके खिलाफ जांच करो, इसको जेल भेजो। क्या? मैंने कहा उन्होंने क्या कहा? आपने कहा वो तो ठीक। बोले उन्होंने मेरा हाथ दबा दिया। बोले पापा जी अब इसको छोड़ के और कुछ बताओ। मैं इस तरह के बातों के खिलाफ हूं, जान लीजिए, अच्छा लगे जब बुरा लगे, कोई किसी का हो जेल भेजो, गलत काम किया तो। ये कौन सी सद्भावना है कि तू मेरी ना कहे मैं तेरी ना कहूं? लिली का पेट्रोल पंप का मसला में है तो वो भी वो भी आगे जांच में नहीं जाएगा, क्योंकि रंजन रंजन का मसला जांच में नहीं गया, ये हमको मालूम नहीं क्या?
हम इस तरह के गुपचुप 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 मर्सी पिटिशंस के खिलाफ हैं, ये जान लीजिए।
यही तो मैं भी कह रहा हूँ अमिताभ जी, यही तो कह रहा हूँ।
निर्ममता पूर्वक कार्रवाई करिए, ये गोलमाल मत करिए कि भाई खादी पहन लिया, अभी ये तो दो चार दो चार दस बीघा ज़मीन हत्याएँगे।
यही तो मैं भी कह रहा हूँ जो बीजेपी कर रही है।
क्यों हत्याएँगे? बीस लाख मारो, जेल भेजो आदमी को। गरीब आदमी को रहने को ज़मीन नहीं, आप लोग महल बनाएँगे। नो, क्या उनका मन टूट गया? azam khan साहब का दिल टूट गया है? जैसे होता है कि अब दिल ही टूट गया तो जी के क्या करेंगे? एक गाना था सिनेमा का। क्या वो स्थिति इसलिए तो नहीं आ गई कि आप लोग कंधा से कंधा मिला खड़े नहीं हो रहे हो? एक बुनियादी बात साफ़ हो जाए ताकि ये एचएमबी का रिकॉर्ड बजना बंद हो जाए। ठीक, इसमें तर्क नहीं है। मैं तो बड़ा प्रैक्टिकल बात कहता हूँ, हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या। भाजपा हमने मान ली, अरशद आबिद, आबिद ने जितने आरोप लगाए सब सच है, मान लेते हैं एक मिनट को। नावेद को सुनिए एक बात, ठीक, और केवी त्रिपाठी के आरोप भी उसमें जोड़ दिए, ठीक।
बिल्कुल।
राजस्थान में आपकी सर, कांग्रेस की सरकार है, राजस्थान में कौन सी क्रांति कर रही कांग्रेस की सरकार? छत्तीसगढ़ में वही अधिकार भूपेश बघेल को हासिल हासिल है जो उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ को हासिल है, इस तमिलनाडु में स्टालिन को हासिल है। क्या कर रहे हैं? गाल बजा रहे हैं कि झाल बजा रहे हैं? ये रोना नहीं चलेगा, बदल गया मामला भैया। आप उनकी जाँच करिए ना वहाँ अपने प्रदेश में। कांग्रेस ने आज तक कभी ये बता पाई कांग्रेस कि उसने अपने रूल्ड स्टेट में भाजपा के समर्थन वाले कितने भ्रष्टाचारियों को पकड़ा? नहीं। गहलोत से कहिए श्वेत पत्र रखे, भूपेश बघेल से कहिए रखे, मुकदमा दर्ज करिए यहाँ बड़े से बड़े आदमी का राजस्थान में ले जाके। क्यों नहीं करते? आपको अधिकार है। तमिलनाडु में क्यों नहीं करते स्टालिन? आंध्रा में जगन क्यों नहीं करते? इवन इवन वेस्ट बंगाल में ममता जी, शुभेंदु के साथ तो चाय चल रही है। वो कहती है हमारे बच्चे भाई जैसा छोटे नावेश को। ऐसा तो नहीं विपक्ष पूरी धरती पर असहाय बच्चे, अनाथ बच्चे की तरह घूम रहा है। पाँच दस सरकारें हैं ना उसके पास, वहाँ वो कौन सी क्रांति कर रहा है मैं समझना चाह रहा हूँ। अरे भाई आपने आप में हिम्मत नहीं, इसलिए आप ये कहोगे दूसरा भी हिम्मत ना दिखाए।
पॉलिटिकल रहा है कि तुम जी।
ये तो कोई बात नहीं, बोले हम फेल हुए तो आप क्यों पढ़े, आपको भी फेल होना चाहिए था।
जी, बिल्कुल।
क्यों भाई? मेरा प्रश्न ये नहीं था जो जवाब नावेद दे रहे, मेरा प्रश्न था छत्तीसगढ़ में भूपेश बघेल, जयपुर राजस्थान में मेरे मित्र अशोक गहलोत, तमिलनाडु में स्टालिन, इन लोगों ने राजनीतिक लोगों के भ्रष्टाचार के लेके कौन सी ड्राइव चलाई देश में, बताएँगे कि नहीं बताएँगे? कि शिवपाल का ही मसला लिए चलेंगे?
आपने क्या क्या बताओगे कि नहीं बताओगे? वहाँ तो आप मुखिया हो ना, आपके पास पूरी ताकत है। जो ताकत किसी एक राज्य के मुख्यमंत्री के पास है वही उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के पास है, वही तमिलनाडु के मुख्यमंत्री, वही आंध्रा के मुख्यमंत्री के पास है। शुभेंदु और ममता जी चाय पीने लगे, बिस्किट भी खा रहे हैं, इसमें दोष किसका है भैया? शुभेंदु अधिकारी के अगर वो भ्रष्ट हैं तो ममता जी उनके घर पे बुलडोजर क्यों नहीं चला दी?
बिल्कुल सही।
चला देना चाहिए था ना। इसमें शिवपाल का मसला कहां आ गया?
बिल्कुल।
नीतीश कुमार नीतीश कुमार भाजपा के 20 बड़े चेहरों के खिलाफ उधर पटना में कोई ड्राइव किए हैं क्या?
बिल्कुल, वो बिल्कुल गलत है।
बता दीजिए।
नहीं।
भाषण में बोल रहे हैं कि भाजपा वाले चोर हैं।
नहीं।
अच्छा जी, चोर हैं तो आप शासन में क्या मूंगफली बेच रहे हो? ये अंताक्षरी खेल रहे हो, जेल में क्यों नहीं डाल रहे? मेरा तो बड़ा खरा सवाल है।
बिल्कुल।
योगी जी कहते हैं कि ये चोर है, मैं कहता हूं तुरंत इसको गिरफ्तार करके जेल में भेजो। कितनी बार भी सांसद रहा हो, कितनी बार मंत्री रहा हो, इससे क्या मतलब? वैसे मैं लालू जी से भी आग्रह ये अपेक्षा रखता हूं, अगर वो कहते हैं कि भाजपा वाले चोटते तो जेल भेजो। बोले नहीं, मंच पे बोलेंगे, बाकी नहीं, बाकी रेला मेला रखेंगे। क्यों? जनता ये नहीं, जो आप कह रहे हैं नावेद, वो नहीं देख रही, जनता ये देख रही है क्योंकि वो सबसे त्रस्त है,
हुँ।
इसलिए वो इससे बहुत कुंठित होती है कि नेक्सस, अलाइनमेंट, गठजोड़ जो है ना पर्दे के पीछे वाला, ये नहीं स्वीकार जनता को। भाई सब लोग आपको ये सलाह दे रहे हैं, शब्द अलग अलग हैं, उसका मूल स्वर सबका एक है कि मान जाओ, बहुत हो लिया, खादी में एकता रहनी चाहिए। जो लोग खादी नहीं पहन रहे उनके ऊपर जांच पड़ताल करते लोग खादी में तो रखो। अब मान लो किसी सौ दो सौ करोड़ रुपया चेप लिया कहीं से, अब आप लठ लिए पीछे पड़ रहे हो, क्या मतलब है? नहीं, क्योंकि विपक्ष के लोग हम एक ही बात सुनते हैं, वो कहते हैं सब दिन एक से नहीं रहेंगे, ये जान ले बीजेपी।
देखिए आदरणीय योगी।
इसका मतलब ये कहना चाह रहे हैं कि भाई कुछ तो रहम करो, कभी हम भी आएंगे तो हम तुम्हारा ख्याल रख लेंगे, तुमको मेरी कसम मान जाओ टाइप का। हरीश जी तो मान ही जाओ, क्या है, कितना बवाल काटोगे? नहीं, आज शिवपाल सिंह यादव को जो कोठी मिली है ये उसको छिनवा के मानेंगे, मानेंगे नहीं, ये लिख लो। <laughs> उसका एक कारण है, तकनीकी कारण है, ये तो हास्य था। तकनीकी कारण ये है कि वो कोठी शिवपाल सिंह को रहने के लिए अलॉट हुई राज्य संपत्ति विभाग से। हालांकि वो गलत अलॉटमेंट था, वो शिवपाल सिंह डिजर्व नहीं करते, वो इंटाइटलमेंट नहीं था उस कोठी का उनका, लेकिन खैर हो गई, सत्ता सत्ता होती है। उन्होंने उसमें प्रसपा का कार्यालय खोल दिया।
हम्म।
आपको जिस पर्पस के लिए अलॉटमेंट हुआ, आपने उस पर्पस को ब्रीच किया, बात खत्म हो गई। तो अब एक दिन, दो दिन जो भी लगे, फिर बाद में फिर बताओ, फिर ये अरशद आबिद साहब यही कहेंगे कि भाजपा किसी को जीने नहीं दे रही।
बिल्कुल।
आपने कोठी में खुद रहे क्यों नहीं? आपने क्यों झंडा लगा पार्टी कार्यालय खोल दिया? कार्यालय के लिए तो मिली नहीं थी। आपकी पार्टी इतनी बड़ी है कि उसको इतनी बड़ी कोठी पार्टी मिले किराए कार्यालय के लिए।
बिल्कुल।
एक तो विधायक है कुल। अब वो वापस चली जाएगी तो के बी त्रिपाठी जी भी नाराज़ होंगे।
सही बात।
कहेंगे क्या छोड़ नहीं सकते तो कोठी? मान लो रजिस्ट्री कर देते उनके नाम एक रुपए में। कुर्ते का लिहाज भी नहीं कर रहे बीजेपी, इतनी कृतज्ञ हो गई है। मेरे लिए जो जीता वही सिकंदर, बाकी सब कलम बंदर। ठीक? लोकतंत्र की एक ही कसौटी, आप चुनाव जीतते हैं कि नहीं? बाकी भाषण देने के अधिकार भी, पात्रता भी तभी आएगी जब चुनाव जीतेंगे। ठीक? लगातार चुनाव हारने के बाद भाषण भी कम देना चाहिए। लोकतंत्र में और कोई कसौटी नहीं, एक ही कसौटी है, चुनाव जीत रहे हैं तो मंच पर चढ़ के भाषण दीजिए, नहीं जीत रहे तो घर में रहिए, थोड़ा ठंडे बोलिए। ये सबके लिए नियम है, ये जान लीजिए। अब मैं एक बात कहना चाह रहा हूँ कि अरशद आबिद, नावेद शिकोह, के बी त्रिपाठी, आसिम एजाज, सब मित्रों ने भाजपा का समर्थन करने वाले, भाजपा में होने वा, रहने वाले भ्रष्टाचारियों की पूरी ए, वो येलो बुक डिक्शनरी डायरेक्टरी सबको याद है। ये बड़ी अच्छी बात है, भ्रष्टाचार के खिलाफ जागरूक होना चाहिए। मेरा बड़ा विनम्र और मासूम सा एक की एक टिप्पणी है, हे प्रभु, हे विद्वज्जनों, रेड्डी बंधु आज तो पैदा हुए नहीं, येदियुरप्पा भी आज पैदा नहीं हुए, ठीक। अरशद आबिद और केबी त्रिपाठी की उम्र जोड़ दीजिए तो येदियुरप्पा की उम्र बनती है, ठीक। दस साल आदरणीय डॉक्टर मनमोहन सिंह जी के नेतृत्व में कांग्रेस की सरकार रही, सारे भ्रष्टाचारियों को तिहाड़ में लाके चक्की क्यों नहीं पिसवाई? उसके लिए Amitabh Agnihotri दोषी हैं क्या? आप अंताक्षरी खेल रहे थे कि भजन संध्या आयोजित कर रहे थे? दस साल हुकूमत दी आपको मुल्क ने, क्या किया आपने? येदियुरप्पा को जेल भेजा क्या? रेड्डी को जेल भेजा क्या? अब सबके नाम याद हैं आपको। प्रतीक्षा करिए, आपके पास सरकार आए, देश के साथ न्याय करिएगा, 24 घंटे में सबको जेल भेजिएगा। लेकिन फिर मैं वही पूछता हूं, राजस्थान में क्या समस्या है?
भाषण देंगे आप तो क्या होगा? कांग्रेस भाषण देगी चुनाव में, अभी चुनाव में जा रहा है राजस्थान। भाजपा की सरकार ने ए, आ, पूरे राजस्थान में भ्रष्टाचार मचा रखा था। यही ना त्रिपाठी जी, यहीं से बात शुरू होगी। तो जो लोग भाजपा की सरकार में रहे उनके नाम पता सरकार के पास नहीं है क्या? वसुंधरा जी का एड्रेस नहीं पता क्या मुख्यमंत्री जी को? उनका तुमसे बड़ा अच्छा रिश्ता है, क्यों आपने जेल भेज दिया सबको? यार ये किसको समझाते हो आप लोग झूठ सच? रमन सिंह ने बहुत चोरी की भारी, गहलो ये अपना भूपेश जी, ठीक दादा आप मुख्यमंत्री हैं, गिरफ्तार करके जेल भेज दो, और जेल में विशेष सुविधा भी मत दो। सत्येंद्र जैन वाली मालिश वाली, पांच किलो अनाज रोज पीसे, भेजो जेल, हम समर्थन में खड़े हैं। नहीं करोगे आप लोग। ये गुडी गुडी के ही खिलाफ मैं हूं ना, कोई जान लीजिए। मुझे ना इनसे चावल चाहिए ना उनसे चावल चाहिए, ये चोरी चकाड़ी मुझे मंजूर नहीं। और जब वो बहुत ही गंदी बात है जब चोरी चकारी को लोग राजनीतिक सद्भाव का नाम देते हैं और लोकतंत्र का नाम देते हैं, वो पाप करते हैं देश के साथ, पाप करते हैं देश के साथ। मुझे ममता जी का भाषण याद है चुनाव के दौरान, ममता जी ने कहा था सैकड़ों करोड़ रुपया कैश आ रहा है भाजपा का बंगाल में। ठीक है, आप जीत गई चुनाव, आपके पास सिस्टम है, कहां कहां कैश आया था, उन लोगों को जेल भेज दिया आपने? भेज दिया क्या? नहीं ना, एक भी आदमी जेल नहीं गया। क्यों? क्यों? इसके लिए कौन जिम्मेदार है? स्टालिन, करप्ट बीजेपी, हिटलर है बीजेपी। वो तो यहां मिलने आते हैं तो वो रेशमी दुशाला लेके आते हैं पहनाने के लिए बीजेपी वालों को, और आधा कमर झुका के नमस्ते करके जाते हैं, आधी कमर झुका के। स्टालिन। त्रिपाठी जी महाराज, सोनिया गांधी को जो दुशाला उड़ाते हैं वो सस्ता उड़ाते हैं, इधर महंगा, पता है आपको क्या है वो आपकी गठबंधन में? ये क्या फर्जिफिकेशन है भैया? जगन रेड्डी नवेश को बड़े बाप के बेटे हैं चंद्रशेखर रेड्डी के, वो भी मुख्यमंत्री थे। आंध्र से कभी कोई खबर आपने देखी कि मुख्यमंत्री ने भ्रष्टाचारियों का उन्मूलन कर दिया भगवान परशुराम की तरह से, भ्रष्टाचार विहीन धरती कर दी? एक चिंटू तक नहीं बंद हो रहा कहीं, सब मौज ले रहे हैं, बोले खाओ पियो बेटा मौज लो, लड़ो नहीं आपस में, तुम्हारे लड्डू अलग है, इनके लड्डू अलग है, खादी पहन रहे हो अंदर आओ, खादी नहीं पहन रहे बाहर जाओ, सख्ती कर देंगे। ये नहीं भाई, और एक बात कह दूँ जो नहीं कहेंगे लोग, मैं तो कह रहा हूँ भाजपा के प्रति भी आप निर्मम होइए ना, जहाँ आपके पास शक्ति है, आप में है साहस तो निर्मम होइए, नहीं तो भाषण मत दीजिए, फिर बोलना बंद कर दीजिए, फिर ओम जय जगदीश हरे का पाठ करिए और ठंडे में सो जाइए। पंजाब में क्या हुआ था जब चुनाव हुआ था, अगर आप लोगों को याद हो, आबिद साहब, एजाज साहब, सबको बादल परिवार ने कहा पंजाब को लूट लिया, नशे में झोंक दिया, अमरिंदर ने उससे ज्यादा लूट लिया। केजरीवाल जी सरकार बने आठ नौ महीने हो गए, प्रकाश सिंह बादल जेल चले गए, जरा बताइएगा त्रिपाठी जी, नावेद शिको जी, आप सजग पत्रकार हैं, अमरिंदर सिंह महाराजा पटियाला जेल में चक्की पीस रहे हैं कि घर में महल में है, कहाँ है? नहीं, त्रिपाठी जी को अभी भी नहीं समझ पा रहे, वो अभी भी सुधार के पक्ष में नहीं खड़े हो रहे। कांग्रेस के चुनाव लगातार हारने का कारण ही ये है, इसीलिए ऐसे नहीं हार रही, हारने के लिए भी बड़ी मेहनत करनी पड़ती है, लगातार आप थोड़ी ना हारते हैं, जनता कहीं कहीं जिताई देती है। लगातार हारने का रिकॉर्ड मेंटेन रखने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। वो कह रहे अमित शाह, अरे अमित शाह क्या करेंगे, आप जेल भेज दीजिए ना, वहां मुख्यमंत्री है, जेल भेजिए ना अमरिंदर को। वहां दिल्ली जैसी सरकार नहीं है, फुल फ्लेजेड स्टेटहुड है पंजाब में, प्रधानमंत्री कुछ नहीं बचा छुड़ा सकते किसी को, भेजिए जेल। नहीं भेजेंगे ना, हमको मालूम है आप नहीं भेजेंगे। त्रिपाठी जी ने धीरे से कहा कि एक, एक अवसर आया, लाओ वो बुनाए अमित शाह। प्रकाश सिंह बादल तो अमित शाह नहीं है, उनसे तो उनकी लड़ाई है। सुखबीर, सुखबीर जेल चले गए नहीं ना, क्यों नहीं गए? लालू जी जिन भाजपा के नेताओं को कहते थे कि ये लोग नीतीश के साथ मिलके माल पैदा किए हैं, माल, अब तो लालू जी नीतीश जी एक हैं, वो माल पैदा करने वाले जेल भेज दिए, भेज दिए नहीं ना? सब लिट्टी चोखा एक ही साथ खा रहे हो ना, है दही चूड़ा एक ही साथ खा रहे हो ना सब लोग मिलके, और जनता को भ्रम में डाले हुए हो। नावेद जी इस बात का काट हो तो अभी बताओ, नहीं तो बाद में भी बता देना, मैं स्वागत करूंगा। मैं इसे एक हजार उदाहरण और दे सकता हूं। ठीक, जनता ये समझ गई अब क्या, इसलिए जनता ताली बजाती है। वो कहती चलो दस नेता नहीं गए, चार गए जेल, चलो चार गए यही अच्छा है। पहले तो सभी बाहर थे, दूसरे आए वो दूसरों को भेज दें। नहीं ना, आप नहीं करेंगे। अशोक जी ने कहा मेरी सरकार गिराने के लिए बीजेपी ने ऑपरेशन लोटस किया। अच्छा ठीक। राजस्थान में 25-25 करोड़ रुपया देने की बात हुई है, 5-5 करोड़, ठीक। हमने कॉल ट्रेस कर लिए हैं, हमारे पास रिकॉर्डिंग है, हमारे पास फोटो है, हमारे पास सब है, ठीक, कि भाजपा ने यहां क्या किया, और सरकार भी है एजाज भाई, लेकिन गिरफ्तारी एक की भी नहीं हुई। भगवान का ऐसा आशीर्वाद है। क्या लॉकर में रख दिए रिकॉर्ड? क्या ये चुनाव में मंच पर निकालोगे फिर कुर्ते जेब में रख लोगे? क्या यार कर रहे हो देश के साथ? ये बंद करो प्रभु ना, अपना हो पराया हो कोई जेल भेजो। और आखिरी बात कह के, कुछ नामों को बार बार लिया जाता है नावेद को, ठीक, मैं उन नामों को बिना दोहराए हुए एक बात कह देता हूं, एक इशारा दे देता हूं। अब आप लोग कर पाओगे, विपक्ष वाले नहीं, ये उनकी बुद्धि पर छोड़ता हूं। उन सबके खिलाफ जिनको आप अभी गिना रहे हो और जिनको बिना देखे आप गिना देते हो, इतना याद है कंठस्थ त्रिपाठी जी को या आबिद साहब को, एक काम करिए, अपने शासित राज्य की सीमा में उनके खिलाफ कोई एक मुकदमा दर्ज करा दीजिए, क्या वहां खिंचवा लीजिए, भिजवा दीजिए जेल, और बीस लाठी सुबह और बीस शाम को बिना नागा करा लेंगे। हाथ उठा दो अगर करा सकते हो तो हाथ उठाओ, हाथ उठाओ ना। जिनको आप मान रहे हो कि जालिमे हिंदुस्तान है, इतने जालिम कभी नहीं हुए। मैं samajwadiparty और कांग्रेस से कहूंगा, इस समाजवादी की सरकार नहीं, कांग्रेस तो दोस्त है, छत्तीसगढ़ में मुकदमा करा दो, करा दो ना। और ये कोई बड़ा काम तो नहीं, रॉकेट साइंस तो नहीं, नावेद को आप जानते हैं, मुकदमा कराना कोई रॉकेट साइंस तो नहीं ना है, करा दीजिए, खिंचवा लीजिए। आप ऐसा नहीं कर पाएंगे, आप ऐसा नहीं कर पाएंगे। मैं फिर कहता हूं, कमजोर मन वाले राजनीति ना करें अब भारत में। वक्त बदल गया, मसला भाजपा और कांग्रेस का नहीं है, जनता का मिजाज बदल गया। मेरी बात को लिख लीजिएगा, कमजोर मन वाले अपने कारनामे न खुल जाएं इस डर में गुपचुप रहने वाले लोगों के लिए अब भारत की राजनीति सूटेबल नहीं। जिनमें कुछ हौसला हो, हिम्मत हो, जोखिम लेने का मादा हो, दुस्साहस का भी मादा हो, साहस का भी मादा हो, उनके लिए अब राजनीति ठीक होगी। ममता बनर्जी जोखिम लेना जानती हैं, हेड ऑन करना जानती हैं, इसलिए जीती हैं।
गहलोत जी का क्या होगा वो परिणाम बताएगा। भूपेश बघेल जी कहते हैं कि बताइए बीजेपी वाले सीबीआई, ईवी, ईडी कौन कौन आते हैं और यहाँ मारते हैं लोगों को। अरे जब आपको पता है मारते हैं, जुरिडिक्शन आपका है ना वो राज्य में, बनवा उठा के बंधक उठा के मुकदमा दर्ज कराइए, जेल भेज दीजिए। कोई अधिकारी हो जेल भेजने पे तो रोक है नहीं। आपने किया क्या ऐसा? अभी मैं सुन रहा था कहीं भूपेश जी ने कहा कि भाजपा ने ये दिन ला दिया, ईडी के लोग थाने में और अब पूछताछ के लिए बुलाते हैं, फिर उनको प्रताड़ित करते हैं, मारते हैं। एक एप्लीकेशन त्रिपाठी जी, मित्रवत सलाह, बिना पैसे बिना शुल्क, जिसको प्रताड़ित कर रही है ईडी वहां जाके मार रही है, अकॉर्डिंग टू भूपेश जी सीएम छत्तीसगढ़, उससे एक एप्लीकेशन ले लीजिए सादा कागज पर, संबंधित जिले के कप्तान के यहां भिजवा दीजिए, उस कप्तान को बोल दीजिए कि उठा के इसको बंद कर दो, क्या कर दीजिए। मैं खबर चलाऊंगा कि छत्तीसगढ़ सरकार का बोल्ड स्टेप, क्या क्या कर सकते हैं? अगर कर सकते हैं तो भारत की राजनीति एक नए युग में प्रवेश करेगी, नहीं कर सकते तो जैसा चल रहा है वैसे चलेगा। धन्यवाद।